जी हाँ दोस्तों, 3 speed cooler motor का coil जब खराब होता है या जल जाता है ना, तो 90% केसेस में सिर्फ एक ही फॉल्ट सबसे ज़्यादा आता है। और वो फॉल्ट क्या है, कहाँ पर आता है और उस फॉल्ट को आप आसानी से कैसे ठीक कर सकते हैं, पूरी की पूरी कंप्लीट इस video में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel mechanical search. तो चलो तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो दोस्तों ये जो 3 speed cooler motor है, इसका coil खराब हो चुका है, यानी कि यह motor खराब हो चुका है। तो दोस्तों हमें पता है कि यह motor खराब हो चुका है और आपका भी अगर motor खराब है या नहीं, इसे कैसे पता करना है, तो इसके लिए इसके लिए आपको मल्टीमीटर लेना है और आपको क्या करना है, इसमें आप देख सकते हैं चार वायर दिया गया है। तो ब्लू वायर दोस्तों कॉमन होता है, आपको भी पता होगा। तो आपको क्या करना है, मल्टीमीटर के कंटिन्यूटी मोड पर सेट कर देना है। उसके बाद एक प्रॉप को यहाँ पर कॉमन वायर में आपको टच करके रखना है और दूसरे प्रॉप को स्पीड वायर है उसके साथ टच करके आपको देखना है। तो आप देख सकते हैं इसमें किसी भी तरह का रीडिंग शो नहीं कर रहा है। हम इस वायर में देखते हैं, इस वायर में भी रीडिंग शो नहीं कर रहा है। अब इस वायर में देखते हैं रेड वाले में, इसमें भी रीडिंग शो नहीं कर रहा है। तो इससे यह पता चलता है कि इसका, इस motor का coil है वह खराब हो चुका है, यानी कि इसमें किसी भी तरह का कंडक्टिविटी शो नहीं कर रहा है। इसका मतलब यह motor है यह खराब हो चुका है। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके motor को ओपन करेंगे। तो उससे पहले यहाँ पर कैपेसिटर वाला वायर है उसे यहाँ पर कट कर लेते हैं और यहाँ पर चार नट लगा हुआ है उसे खोलकर इसका जो स्टेटर है coil वाला उसे बाहर निकालेंगे। तो फाइनली हम इसका स्टेटर को बाहर निकाल दिया। अब दोस्तों हम आपको बताते हैं कि कौन सा फॉल्ट है जो 90% केसेस में सबसे ज़्यादा आता है। तो दोस्तों वह फॉल्ट यहाँ पर आता है, जैसे कि आप देख सकते हैं, जो तार जो वायर बाहर वाली होते हैं वह अंदर coil के साथ कनेक्शन किया गया होता है, वहां पर सबसे ज़्यादा फॉल्ट देखने को मिलता है। अब दोस्तों जो फॉल्ट है वह किस जगह पर आता है तो उसे जानने के लिए हम क्या करेंगे, इसका जो धागे से यहाँ पर सिलाई किया गया है ना उसे हमें खोलना होगा। तो चलिए दोस्तों हम इसका जो धागे सिलाई किया है उसको खोलकर इसके तारों का कनेक्शन अंदर हुआ रहता है उसे बाहर निकालेंगे। तो हम यहाँ पर सावधानी पूर्वक इसका जो धागे है उसको पहले कट कर लेते हैं इस तरह से कटर की सहायता से। तो इस तरह से आपको कट कर लेना है और हाथों की सहायता से आप निकालें तो अच्छा रहेगा। तो इस तरह से हमने इसका जो धागे दोस्तों उसे निकाल लिया। अब आपको आसानी से सावधानी पूर्वक इस तरह से आराम से उठाना है। और यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर जो coil का तार है ना, यहाँ पर से एक टूटा हुआ हमें मिल चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर हम कैपेसिटर वाला वायर है उसको भी यहाँ पर से अलग कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आपको अलग कर लेना है और यहाँ पर एक तार हमें टूटा हुआ मिल चुका है जो कि यहाँ पर से जला हुआ था। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो दोस्तों स्पीड वाली वायर था उसमें का दो वायर यहाँ पर से जला हुआ है, टूटा हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक घाव जैसा आपको देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर जो स्पीड वाले वायर है जिसमें कि तीन वायर स्पीड का होता है, तो उसमें का दो वायर यहाँ पर से जला हुआ है। तो दोस्तों हो सकता है इसका कनेक्शन, इसका सप्लाई वाला वायर को गलत वायर के साथ कनेक्शन करके चलाया गया हो, जिस कारण से यहाँ पर शॉर्ट होकर जो स्पीड वाली वायर है वह खराब हो चुका हो। तो हम यहाँ पर जो कॉमन वायर है उसको यहाँ पर निकालते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं कॉमन वायर का जो वायर है वह सही सलामत है या किसी प्रकार का यहाँ पर डैमेज नहीं हुआ है। तो हमारे पास चार वायर मिल चुके, दो वायर स्पीड का था जो जल चुका है और यहाँ पर जो कैपेसिटर वाला वायर था उसमें का दो वायर यहाँ पर मिल चुका है, जो एक वायर स्पीड का है और दूसरा वायर कैपेसिटर के साथ लगा हुआ था और दो वायर हमें यहाँ पर कॉमन वायर के साथ में लगा था, वो टोटल हमें यहाँ पर चार तार मिल चुका है। तो हम क्या करेंगे, चारों तारों में यहाँ पर कंटिन्यूटी चेक करके देखेंगे। अगर कंटिन्यूटी मिल जाता है, रीडिंग मिल जाता है तो इसका repair हो पाएगा, यही वरना इसका repair नहीं हो पाएगा। तो हम सभी तारों के सिरे को यहाँ पर से लाइटर की मदद से यहाँ पर साफ कर लेते हैं। इसके बाद हम कंटिन्यूटी चेक करके देखेंगे। दोस्तों इसका जो repair अगर हो, हो, सक, हो, हो पाएगा तो यहाँ पर इसे हम 3 स्पीड में नहीं बना पाएंगे, या सिर्फ सिंगल स्पीड में ही काम करेगा, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर चारों तारों को आपस में टच करके देखते हैं कि क्या कंटिन्यूटी मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं इन दो तारों के साथ हमें रीडिंग शो कर रहा है यहाँ पर मल्टीमीटर, आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये जो दो तार है वह बाहर वाली coil से आया हुआ है, तो इसका मतलब जो बाहर वाला coil जिसका स्पीड वायर यहाँ पर जला हुआ मैंने आपको दिखाया तो वह सही है। अब हम इस वायर को चेक करते हैं, यहाँ पर भी हमें रीडिंग मिल रहा है, यानी कि इसका अंदर वाला coil वो भी सही है। तो दोस्तों इस तरह से फाइनली हमें यहाँ पर चार तार मिल चुके हैं। जो स्पीड वाला वायर जो जल चुका था वो हम दोबारा इसे 3 स्पीड में नहीं बना पाएंगे। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, इसको हम सिंगल स्पीड का motor ही बना पाएंगे। तो हम इसका क्या करेंगे, यहाँ पर तारों को कनेक्शन करेंगे। तो हमने यहाँ पर जो वायर पहले इस cooler motor में लगा हुआ था उसी वायर को यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो हम इस दो कलर में तार लिए हैं, रेड और ब्लैक, तो उसको इस तरह से यहाँ पर कट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम पहले यहाँ पर इस चारों वायर को छील लेते हैं, उसके बाद इसका कनेक्शन करेंगे। तो हम यहाँ पर दो वायर रेड लेंगे और दो वायर ब्लैक लेंगे। तो हम क्या करेंगे, अंदर या बाहर कोई भी coil के सिरे के साथ हम एक coil के साथ रेड को जोड़ेंगे, रेड वाली वायर को दोनों को, और दूसरे coil के साथ ब्लैक को जोड़ेंगे। तो हम यहाँ पर अंदर वाली coil का जो दोनों सिरा है उस दोनों सिरे में रेड वाली वायर को यहाँ पर जोड़ेंगे इस तरह से। तो दोस्तों इस तरह से हमने चारों वायर को जोड़ लिया है, एक अंदर वाली coil और एक बाहर वाली coil के साथ। अब इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद हमें स्लिप पाइप लेना है। तो हम यहाँ पर जो ज्वाइंट किए उसको ढकने के लिए यहाँ पर स्लिप पाइप का यूज करने वाले हैं इस तरह से। तो हम चारों तार में इस तरह से स्लिप पाइप लगा दिया है। अब इसके बाद हम इसका सिलाई करेंगे। तो सिलाई करने से पहले आपको इस तरह से अच्छे से सेट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर इसको सेट करने के लिए एक तार लेते हैं, एल्यूमिनियम का तार ले लेते हैं। इसको यहाँ पर इस तरह से आ, सेट कर लेते हैं ताकि हम इसको सिलाई करते समय हमें दिक्कत ना हो, ठीक है। तो इस तरह से हम यहाँ पर तार की मदद से सेट कर लिया। अब इसके बाद धागे की मदद से हम इसको सिलाई करेंगे, ठीक है। तो तो चलिए तो हम इसको पहले सुई और धागे की मदद से इसका सिलाई कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पर इसको अच्छे से सिलाई कर ली है। अब इसके बाद हम इसका जो बॉडी है उसमें हम इस coil को फिट करेंगे और फिट करके आपको आगे का प्रोसेस दिखाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इसको फिट कर लिया है। हमने इसमें सॉफ्ट में एक टेप लगा दिया ताकि जब motor चले तो आपको पता चले कि यह चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो दोस्तों अब इसके बाद बारी आता है इसका कनेक्शन का, ठीक है। तो जैसे कि इसमें चार तार हो चुका है, दो ब्लैक और दो रेड। तो दो ब्लैक एक coil का तार है, दो रेड दूसरे coil का तार है। तो हमें क्या करना है, एक ब्लैक वायर लेना है और एक रेड वायर लेना है, कोई सा भी, ठीक है। उस दोनों coil के एक एक वायर को हमें आपस में इस तरह से जोड़ देना है और इस तरह से ये जो जोड़े हुए वायर है यह हमारा कॉमन वायर हो जाता है, ठीक है। और इसके बाद जो दो सिरा बचता है, एक पहले coil का एक दूसरे coil का, तो दोनों तार के साथ हमें यहाँ पर कैपेसिटर का कनेक्शन कर देना, ठीक है। इसके बाद दोस्तों हम सप्लाई वायर देंगे। तो सप्लाई वायर कहाँ पर देना है, तो सप्लाई वायर का एक वायर को हमें कॉमन वायर के साथ जोड़ना है और सप्लाई वायर के दूसरे वायर को कैपेसिटर के किसी भी एक पॉइंट में हमें जोड़ना है, यानी कि जिस डायरेक्शन में हमें चलाना है उसके हिसाब से यहाँ पर कनेक्शन कर देना है। तो हमने इसका कनेक्शन कर दिया है। अब इसके बाद हम इसको सप्लाई देंगे और देखेंगे कि हमारा motor चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो चलिए इसको अपने सीरीज बोर्ड में सप्लाई दे देते हैं और आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पर सप्लाई दे दिया, आप देख सकते हैं हमारा जो motor है वह अच्छे से वर्क कर रहा है, अच्छे से घूम रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने 3 स्पीड cooler motor का प्रॉब्लम इस तरह से आ जाए तो आप इस तरह से उसे सिंगल motor में ही इसका repair कर सकते हैं और चला सकते हैं, ठीक है। तो चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।